हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब लोग होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे आज की जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है आपकी SBI Junior Associate 2019 की जो Second Waitlist है ठीक है इससे पहले First Waitlist आई थी तो आज सबसे पहले आपको पता ही होगा जो आपका वेट लिस्ट है वो आउट हुआ है सबसे पहले आपको SBI Career पर क्लिक करना है ठीक है यह उपर एक SBI Career का पेज है इस पर क्लिक करके आपके पास यह विंडो ओपन हो जाएगी इसमें सबसे लास्ट में एक Option होता है सबसे लास्ट वाला जो Option होता है यह साइड में जो विंडो ओपन होती है लेटेस्ट अनॉंस्मेंट उपर लिखा होता है इस पर क्लिक करो आप क्लिक करने के बाद आप यहां पर जाओगे एक नीचे ओप्शन दिया हुआ है में एक्जाम स्क्योड बाइदी कंडिडेट्स यह वाला देखिए यहां पर नीचे लिखा है कंडिडेट प्रोविजनल स्लेक्टिड फ्रॉम सेकिंड वेट लिस्ट इस पर क्लिक करिए आप जैसी आप इस पर क्लिक करते हो आपके पास एक नई विंडो ओपन हो जाएगी और यह आगा आपका पूरा जो टोटल स्टूड़न स्लेक्ट हुए है सेकिंड वेट लिस्त के अंदर वो ठुक है और यह देखिए इसमें आप मान जो जाए जैसिनों निकाल लिक्त है इसमें कुछ टूड़न जो फर्स्ट वेट लिस्त वाले होंगे ठीक है, वो या तो IBPSPO में select हुए है ठीक है, या किसी दूसरी higher post पे select हुए है किसी दूसरे exam में उन्होंने छोड़ा है या कुछ student वो होंगे, जिनका home state में कहीं न कहीं अपना या तो clerk में हो गया होगा, ठीक है, home state में clerk में हो गया होगा, और SBI उन्होंने दूसरी state से डाला होगा तो उनका होगा है, second wait list के अंदर, ठीक है तो यह चीज important थी, और अब लोग हम बात करते हैं जो आपका SBI clerk pre का result है, 2020 का, उस is related ठीक है, बहुत important चीज़ बताने वाला हूँ, मैं आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा जो 2020 का result है, अब आप एक चीज़ देखिए, second wait list आउट हो चुकी है इसके बाद third wait list भी आनी है, ठीक है, और third wait list मान के चलिए आप दो महीने बाद आईगी वो, maximum to maximum, ठीक है, नमंबर में जाके क्योंकि इससे पहले वाली जो wait list आई थी, आपको पता है, first wait list काफी पहले आई थी बट वो corona की वैसे कुछ ना कुछ डेले हो गया था बीच में और joining भी जो first wait list है, जो selected हुए थे, उनकी 15th of July को joining हुई थी ठीक है, 15th of July से 15th of August से 15th of September, मतलब two month के बाद इनका वो हुआ है process complete, और third wait list में तो students भी बहुत कम लेंगे ये लोग, तो जो second wait list है अब इनकी joining कितनी जल्दी करवाते हैं ये, उस पर depend करता है, जो third wait list है अक्तूबर की date है, अगर ये mains करवाते हैं, SBI का, ठीक है, और October में आप मान के चलिए, first week में हो नहीं सकता ठीक है, क्योंकि first week के अंदर IBPS PO का, ठीक है, IBPS PO का, sorry, IBPS PO का आपका pre है, first week में, ठीक है उसके बाद, सद 18 को आपका RRBPO का mains है, और शायद मैं गलत ना हूँ, तो October के end में आपका RRB clerk का mains है ठीक है, अब date बजती है, आपकी 17th of October के round, ठीक है, 17th of October के round अगर mains लेते हैं ये लोग, ठीक है जादा chances हैं, इसी date के round इसका mains होने का, ठीक है, तो आप मानके चलिए, result आपका कब तक आना चाहिए, September के end week तक आप मानके चलिए, SBI clerk pre का result आ सकता है ये high chances हैं, September end तक, या October first week तक, क्योंकि maximum to maximum आपको 15 दिन मिलेंगे mains के लिए, जो SBI का, color का mains होगा इस साल वाला, उसके लिए आपको 15 दिन देंगे, maximum to maximum तो guys मैं ये कहूंगा, कि जितना आप अभी पढ़ रहे हो, ठीक है, अपनी त्यारी थोड़ा और ज्यादा करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि result का यार ऐसा होता है न, कि कहीं बार, और SBI का तो आपको पता ही है, maximum बहुत कम दिन देता है mains के लिए, ठीक है, तो आप मई मन से उठा लीजिए अभी, अपना, मई से लेके आप, अक्तुबर तक लेके चलिए आप, जो आपके current affairs है, इतना आपको पढ़ना ही है, किसी एक source को follow करो, अगर पहले नहीं पढ़ रखा है, छोड़ो उसको, नए source को पढ़ रहे हो तो ठीक है, उसको पढ़ो, पर उसी पे stick कर रहो और उसको बार-बार revise करो, तब ही कुछ फायदा मिलेगा, बहुत सारे sources को पकड़ के अगर तुम पढ़ोगे, उससे फायदा नहीं मिलना है, ना revise होगा, और दिमाग puzzle होगा उस चीज में, ठीक है, तो यह है, expected date मेरे हिसाब से, इसकी October में रहने वाली है, 17 October के round में भी क्या पता हो सकता है, ज्यादा chances लग रहे हैं, क्योंकि फाइनली जो इसकी second weight list थी, सब लोग इसी का ही weight कर रहे थे पहले, ठीक है, इसके बाद तो third जब आएगी, उससे पहले तो mains तो होई जाएगा, बट third जब आएगी, उसके मतलब mains का result आ जाएगा, और यह final अगर जल्दी करना चाहें, तो थोड़ा December तक यह complete हो सकता है, प्रोसेस इस साल वाला complete, और अगर third नहीं आती है, तो यह भी chances हैं, कि यह vacances आप इस वाली vacances में add हो सकती है, जो बचीवी vacances जो third waiting में आएगी, तो मेरा ऐसा prediction है, आप लोग को क्या prediction है, आप मुझे comment करके बता सकत हो, ठीक है guys, तो guys इतना है, मैं वीडियो को यहीं पर end करता हूँ, और जाने से पहले यही बोलूँगा, कि आपको वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके बताना, और यह वीडियो उन फ्रेंड के साथ शेर गए ना, जो second wait list में select हुए हैं, और मतलब जो wait कर रहे थे काफी time से, ठीक है, मेरा एक congratulations हैं सब्स्टूरेंट्स के लिए जो select हुए हैं, आद इसमें second wait list में, और मेरी इस वीडियो को like करो, and चैनल को भी subscribe कर देना, and notification bell को hit करना ना भूलना, ताकि मेरे आने वाले वीडियो के notification भी आपको मिल सकें, and guys मेरे टेलिग्राम चैनल है, इसका link मैं ठीक है guys, thank you, have a nice day